कैसे हुआ मैं और सासुमा शौपिंग करने गए थे अलसलीम गैंग गाई और पेर यह हाँ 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 नहीं रुक जाओ मत जाओ यू मुझे छोड़कर मत जाओ प्लीज मेरा आखरी वक्त है कितने सपने सजाय थे दो पच्चे होंगे एक का नाम सिंगह और दूसरे का दबंग होगा लेकिन सारे सपने चकनाचूर हो गए पता है तुम्हारी प कितना कितना कुंबरा है जानु मौत और जिन्देगी उपर वाले के हाथों में है तो नीचे वाले उनको कैसे रोके हाँ जानु ओनली वन बेश है मेरी पता नहीं तुम पूरी करोगे के नहीं चुटकी भर सिंदू वो तो घर में है नहीं हाँ पर मैंने मंगा सूत्र का जुगाड कर लिया है पहना दो अब ज्यादा मत सचो वरना देर हो जाएगी मुझसे प्यार करते हो ना मरने वाले की आखरी ख्वाहिश पूरी कर दो प्लीज मैं जानती हो मैं जानती हो कि तुम क्या सोच रहे हो सारी सेटिंग हो चुकी है सासु मा और देर मत करो इने ड्यूटी पर भी जाना है जल्दी थैंक्स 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 सुनु जी मेरी एक और आखरी विश है को हो अब शादी हो गई स्वागन भी बन गई फेरवल के स्वी देदो प्लीज यह तो स्क्रिप में नहीं था प्लीज इतने लोग हैं इसलिए शरम आ रही है छोड़ी हनीमून मना की रहेगी यह लोग तो चले जाव सिंग शुरूप जाहिए हमें अपना काम करने दीजें सहार आता काम कर उन बार भर हम न अनने है नुग कर दो आए हम advocate हम पर ठesto कर जाए और पर्स जादि भगवान किसमे शादिंए कर लेता रहा है तुम्हें यहां किस करने को किसने कहा था यहां किस माभेहन को किया जाता है पत्नी को नहीं हुआ है थेक टू आजा आज़ आजो आजो आज़ा आज़ा है ना इसे बड़ा मेंगा है प्राप निकालो है हां बड़ा महेंगा है जी जाजी अपनी शादी की दावत नहीं खाएंगे जाए जाए तयार जाए चलिए ना जी रहाइए ना थोड़ी दिर और एक्टिंग करती ना तो ब्लड़ वाला स्टॉक खत्म होने वाला था यह सब ड्रामा क्यों किया ड्रामा नहीं रियालिटी शो जो दस बील साल बाद होने वाला था वह हम आज ही कर लिया आप दोनों का टाका भिरा दिया जाओ जी जाजी के लिए खाना लि शुष्री मिलेगा तो मुझे भी कमपनी चाहिए तिसलिए यह सब नहीं तक क्या चलत छो ट जोड़ आ तो सुनिये जी आपको मैं खाना खिलाओ अलो आपसे यही खाना है च्टप अचै अचै अगता हुआ झाल प्रियों धिल ओुर्ख्र यें ये झाल भी टी हुआ ये लिए अहुआ पिल अबडल ये घप अब व फ ये घड़ अब ये हो ये अप्टार हमा कर दो प्टार हमाद राज अजम ठाल हम धज अजम कि अंक है हमाद। जब मैं अजम जब मैं आजम गए है ड़ कि अजम जब शब तेरा बिटाओ माँ झाल कर दो खुड़ाः तपुड़ाः टुड़ाः ऐसिस पर करें पर दो नहीं जुड़ाः रिख दू़ाः रिख दो में करें पर पर दोप। अँच अज जो पुटू ए यह जो Спार तो अजश एफ मुझे मारने के लिए उसने प्रोफेशनल्स भीजे थे उसे इनका केस हाथ में लिया तब भी मुझे मारने की कोशिश नहीं की CM के हत्याकान का मामला जब मैंने संभाला तब भी उसने मुझे नहीं मारा No parking zone से जब मैंने उसकी गारी टोकी तब भी उसने मुझे कुछ नहीं किया पर निक्सन के बारे में सवाल करते ही उसने अपने आदमी मुझे मारने भेजे कुछ तो गड़वर है मरे हुए निक्सन के बारे में पूछने पर अलसली मुझे मारने के लिए इतना उतावला क्यों हुआ एक बात होता है निक्सन से जुड़े किसी रास के हम बेहत करीब हैं बेहत करीब अदलिक यस सर। किस देश पर या किस इंसान पर हमला करना यह कोई और नहीं बल्कि निक्सिन ही तैय करता था स्टॉप कम बैक कम बैक कम बैक जूम इन हुश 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 हाँ मैं निक्सिन से प्यार करती थी इंटरपॉल अटाक में मारे जाने के बाद ही मुझे पता चला वो एक टर्रिस्ट है अब मैं सिर्फ लोगों का दिल बहराती हूं और कुछ तुम निक्सन के किसी दोस्त को जानती थी सर आपको निक्सन के बारे में मुझसे कुछ नहीं पता चलेगा जितना आप उसके बारे में जानते हैं मैं तो उससे भी कम जानती हूं इसलिए मुझे परिशान मत कीजिए जब भी तुम्हें इंक्वाइरी के लिए बुलाया जाए तुम हमें कॉपरेट करोगी ओके शूर थैंक्यू क्या वो आया था येस बॉस क्या कहा तुम्हें आपने जैसा मुझे समझा था मैंने वही कहा जयने के बुढ को तुम्हें जजिए यह मीन में थाए करेंपर हा जे शी करश미 हूँ करेंपर हा है का जिए के जदा ये इंक्वेंailable करेंगेताक निक्सन की फैल सिर्फोल्डर धिरे शेल्स स्क्रोल डाउन स्क्रोल डाउन लौप स्थ brighten कुछ तॉइंघ जनी ध्य२र्ड पीछे गला किफले धुर निक्सनके पासप्यूर्ट पे किस देष स्टेंप लगा मैं कि कि हमें जो डीटेल्स यह थी उमिल कैसर अक्टोबर 25 निक्सन हैदरबाद आया था अक्टोबर 38 सीम बॉम ब्लास्ट 4 नवंबर को निक्सन न्यू यॉक रवाना हुआ नवंबर 5 हुसाइन की माने कंप्लेंट फाइल की कि उसका बेटा लापता है टेंथ जैन को निक्सन थाइलेंड चला गया जैन 18 थाइलेंड में हमारे प्राइम मिनिस्टर पर हमला हुआ जैन 25 निक्सन इंडिया वापस आया इसके बाद सबूत नहीं की इंडिया से बाहर गया लेकिन फिर नियू यॉक इंटरपोल से खबर आती है जब निक्सन वहां गया ही नहीं तो उसके मरने की खबर कैसे आई एक बात तो तैय है निक्सन के बनावाटी पासपोर्ट पे कोई इंडिया आया जरूर है इंडिया आया हुआ वो निक्सन कौन है प्रिती सर पच्चिस ओक्टोबर को निक्सन हाइदराबाद आया था सर्विलेंस फूटेज को चेक करो